लो जी, हमने फाटक क्रॉस कर दिया, देखो क्या हालत हो गई, देखो कारतूस कितने बिखर गए।
हेलो जी, नमस्ते, अस्सलाम वालेकुम और सत श्री अकाल। तो दोस्तों बात करते हैं जी आज की वीडियो की। भाई वीडियो इस प्रकार से है कि आपका भाई आज बनाने जा रहा जी भाई पालक गोश्त या Palak Mutton बोल लो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं जी बनाना, और प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं जी बनाना। भाई तेल मैंने लगा दिया जी कुकर में, करीब आठ से दस टेबल स्पून ये तेल है, मस्टर्ड तेल है ये। तो इसमें डालेंगे जी सबसे पहले हम भाई चार से पाँच भाई छः इलायचियाँ, दो बड़ी इलायची, एक दालचीनी, डेढ़ चम्मच ज़ीरा, दो तेज पत्ते। तो भाई भून लो, ठीक है, जब तक थोड़ी खुशबू बाहर आए। अब डालेंगे जी इसमें मटन, ठीक है, ये करीब एक किलो मटन है जी। तो इसको जी अच्छी तरह से मिला लो। अब डालो जी इसमें नमक भाई स्वाद अनुसार मिला लो। अब डालेंगे जिसमें हम लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट, जिंजर नहीं, अदरक नहीं अभी, तो जी मिला लो चंगी तरह से। अब ये सब मिलाने के बाद इस पर ढक्कन रख दीजिए, ढक्कन बंद नहीं करना है, और करीब इसे पाँच से छः मिनट पकने दीजिए हाई फ्लेम पे। तो दोस्तों पाँच छः मिनट हो गए जी इसको पकते हुए, ठीक है। अब मैं गैस का फ्लेम थोड़ी देर के लिए कम कर रहा हूँ। तो इसमें डालेंगे जी भाई कश्मीरी लाल मिर्च एक, दो और ढाई, ढाई चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, आधा चम्मच हल्दी और आधा चम्मच जिंजर पाउडर यानी कि सुंड वाला पाउडर। तो जी मिला लो उसको अच्छी तरह से। मीट ने काफ़ी पानी छोड़ा हुआ है तो हमको पानी मिलाने की अभी रिक्वायरमेंट नहीं है, ठीक है। तो अब आप करीब दो मिनट के लिए हाई फ्लेम पे इस मसाले को पकाइए इस मटन के साथ। तो दोस्तों करीब दो मिनट हो गए जी पकते हुए मसाले के साथ। अब डालेंगे जी इसमें हम टमाटर, ये तीन टमाटर है जी चॉप किए हुए, तो जी मिला लो। तो टमाटर मिलाने के बाद इसे आप मीडियम फ्लेम कर दीजिए और ढक्कन हाफ बंद करके इसे करीब दस मिनट के लिए पकने दीजिए। तो भाई बीच बीच में कड़छी चलाते भी रहना, ठीक है जी। तो जी दस मिनट हो गए जी, ठीक है जी। अपने टमाटर भी भाई भुन गए। भाई अगर कैमरे बाप आ रही हो तो उसके लिए I am really sorry. अब मैं फ्लेम पूरा लो कर दूंगा जी। अब डालेंगे जी इसमें हम धनिया पाउडर एक चम्मच, दो चम्मच और ढाई चम्मच, ज़ीरा पाउडर डेढ़ चम्मच। तो जी इसे भी अच्छे तरह से मिला लो। भाई अभी पानी मिलाने की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, ठीक है। ये मसाला मिलाने के बाद आप करीब दो मिनट के लिए ना इसे हाई फ्लेम पे भाई कड़छी चलाते चलाते पका लीजिए। तो जी अब क्या करते हैं, अब गैस का फ्लेम मैं थोड़ा सा लो कर रहा हूँ। इसमें करीब एक गिलास पानी मिलाएंगे और चंगी तरह से मिलाएंगे। ढक्कन कर देंगे बंद और हाई फ्लेम पे दो सीटी का वेट करेंगे और उसके बाद इसे हम बारह मिनट के लिए लो फ्लेम पे पकाएंगे। तब तक करते हैं हम जी नेक्स्ट कार्रवाई स्टार्ट। दोस्तों नेक्स्ट कार्रवाई इस प्रकार से मैंने फिर कढ़ाई लगा दी, ठीक है जी। इसमें डालने जा रहा हूँ जी मैं तेल।
ये करीब दो टेबलस्पून तेल है जो कि मैं अब गर्म करने जा रहा हूँ। तो दोस्तों तेल गर्म हो गया जी, इसमें डालने जा रहा हूँ जी मैं अदरक के चॉप किए हुए पीसेस, ठीक है जी। और साथ में डालने जा रहा हूँ जी मैं इसमें हींग, चुटकी भर हींग। तो मिला लो भाई। ये पालक है जी, ठीक है, ये पालक मैंने ब्लेंड की है, ग्राइंड नहीं की है, ब्लेंड की है, मतलब कि आधा कूटा हुआ एक तरह का। ये करीब 600 ग्राम होगी, ज़्यादा नहीं है। तो अब मैंने गैस का फ्लेम लो किया है जी। अब हम इसमें डालेंगे जी पालक, ठीक है जी। तो जी मिला लो इसको चंगी तरह से। तो इसमें अभी हम नमक ऐड नहीं करेंगे क्योंकि नमक हमने उसमें मीट में ऐड किया हुआ है, ये ना हो कि नमक कहीं ज़्यादा हो जाए, वो हम बाद में देख लेंगे। तो फिलहाल तो हम इसको, इस पालक को पकाएंगे। तो दो तीन मिनट इसको हाई फ्लेम पे पकाने के बाद तो मैं लो फ्लेम कर रहा हूँ और इस पर ढक्कन रख के करीब इसको 10 मिनट के लिए पकने देता हूँ। लो जी सीटी भी आ गई। तो दोस्तों पालक को भाई लो फ्लेम पे पकते हुए 10 मिनट हो गए हैं, मैं अब फ्लेम बंद कर रहा हूँ। और जो कुकर है भाई इसे भी हो गए करीब 10 से 12 मिनट लो फ्लेम पे पकते हुए, तो इसका भी मैं फ्लेम बंद कर रहा हूँ और जो प्रेशर है निकाल देता हूँ। तो जी सारी सीटी निकाल दी। आह, सारी सीटी निकालने का रीज़न ये था कि हमको जो मीट है वो पूरा भी गलाना नहीं है, ठीक है, समझे आप। ये मुझे केवल अभी 90% गलाना है, हाँ 90% ही गला है। तो अब करना क्या जी, अब हम गैस का फ्लेम दोबारा चालू करेंगे जी, मतलब कि ऑन करेंगे। तो जो पालक हमने बनाई, ठीक है जी, वो हम इसमें ऐड कर देंगे। इसको अच्छी तरह से अब हम मिक्स करेंगे। तो मैंने चेक किया था नमक कम था, मैं अब नमक ऐड करने जा रहा हूँ स्वाद अनुसार। तो जी मिला लो चंगी तरह से। हम इसमें डालेंगे जी गरम मसाला करीब दो टीस्पून। तो जी मिला लो इसे अच्छी तरह से। तो मिलाओ जी आधा गिलास पानी, आधा गिलास, ज़्यादा नहीं मिलाना। तो जी इसे अच्छी तरह से मिला लो। अब करना क्या है जी, करना कुछ नहीं है। अब इसे आप एक उबाल का वेट कीजिए। एक उबाल आने के बाद इसे हम करीब 10 से 12 मिनट के लिए लो फ्लेम पे ढक्कन बंद रख के पकाएंगे। ढक्कन बंद, प्रेशर नहीं देना है, ढक्कन केवल ऊपर रखना है। तो उबाल आ गई दोस्तों। अब मैं फ्लेम लो कर रहा हूँ और केवल 10 से 12 मिनट के लिए ढक्कन रख रहा हूँ। तो दोस्तों भाई 10-12 मिनट हो गए जी। हाँ ओए होए बड़ा सही लग रहा है यार। हाँ देखो है सही नहीं, बाप आ रही हुई, सॉरी। तो चलो दोस्तों भाई अपना पालक और गोश्त बन के तैयार है, चलो करते हैं टेस्ट। तो लो दोस्तों भाई बन के तैयार हो गया जी अपना भाई पालक गोश्त, भाई Palak Mutton बोल लो, कुछ भी बोल लो भाई। देखो यार बताओ कैसे दिख रहा है आपको? हैं हैं रंग, रंग कैसा, रंग देखो, रंग देखो, रंग रंग कैसा रंग, हाँ देखो देखो तेल एकदम अलग अलग, पालक एकदम अलग अलग, हाँ वही देखो पीस, देखो पीस, है सही नहीं है सही। <laughs> और भाई साथ में क्या लिया जी? भाई साथ में लिया जी भाई हरी हरी चटनी। भाई किसकी? धनिए की, लहसुन की, अदरक की, नींबू की, नमक और दही ऐड करके। हाँ। <laughs> तो भाई अब क्या किया जाए भाई, सबसे पहले जो ये पालक पुलक है ना, हाँ, इसे हम चख लेते हैं। हाँ देखो ग्रेवी के नाम पे क्या है, पालक तो है। आ भैया पालक आ जा। तो भाई देखो अब बताओ दिखने में लग कैसा रहा है, कैसा टेक्सचर है, टेक्सचर है, है सही नहीं। ये अदरक के वो छोटे छोटे पीसेस भी आ गए हैं। अब देखते हैं टेस्ट कैसा है, क्या क्या मसाले बोल रहे हैं अपने बारे में, देखते हैं क्या क्या बोल रहे हैं, हैं? हम्म, हम्म, हम्म। एक बार और बनता है क्योंकि समझने में थोड़ा सा वक्त लगता है। हम्म। आहा, देखो भाई स्वाद कैसा है, स्वाद ऐसा है जो हमने पालक में वो अदरक के पीस नहीं मिलाए थे स्टार्टिंग में, हाँ कढ़ाई में, भाई वो बड़े स्वाद देते हैं यार, मतलब जबान पे आके ना स्वाद देते हैं स्वाद। और पालक का जो फ्लेवर है, आजकल सर्दी है तो पालक खुद में भी बड़ी मीठी मीठी है, और जो हींग मैंने डाला था, हींग हींग, हाँ वो पालक में मतलब कि ना मिल गुल गया हुआ है और बड़ा ही प्यारा स्वाद दे रहा है। बल्कि तड़का हमने किसका लगाया, पालक को अदरक और हींग का तो लगाया, लेकिन स्वाद बेशुमार है, बेशुमार। आओ भाई थोड़ा और बताते हैं आपको क्या कह रहा है। नहीं पालक और लेना पड़ेगा ना यार, पालक तो खत्म हो गई। आओ भाई, आओ भैया, हम्म, हम्म, हम्म। नमक पालक में नहीं मिलाना, वरना नमक बहुत ज़्यादा हो जाएगा। नमक मिलाना बाद में, पालक ऐड करने के बाद दोबारा से अगर लगे कि नमक कम है, बट स्वाद यार धमाका है, धमाका। मतलब मसाले जो मैंने डाले हुए हैं परफेक्टली एकदम सही बैठे हुए हैं, ना ज़्यादा ना कम। भाई क्या किया जाए, अब कोई पीस पूस निकाल के, आ भाई कहाँ भाग रहा तू, टेस्ट किया जाए। ओ देखते हैं जो बढ़िया होगा ना उसको प्रॉपरली खाएंगे, प्रॉपरली। है इसमें कुछ लोडेड है, लोडेड है, लोडेड ये भी है। तो इसमें क्या करते हैं जी, इसमें थोड़ा सा पालक पुलक मिला लेते हैं, ठीक है नहीं, इसको खाते हैं लगा लगा के।
हम्म भाई थोड़ा और चखना पड़ेगा। हाँ भाई। हम्म हम्म भाई देखो प्याज को मैंने दिया रेस्ट, मैं प्याज भाई तू रेस्ट कर ले आज। <laughs> मतलब मैं देखना चाहता था बिना प्याज के भी टेस्ट कैसा आएगा, और वाकई में यार टेस्ट बड़ा ज़बरदस्त आ रहा है। हाँ, और पालक, और पालक को मैंने क्या किया, पालक को मैंने ब्लेंड किया, ब्लेंड ग्राइंड नहीं किया, वो पेस्ट नहीं बनाया मैंने इसे, मैंने अद्धा अद्धा मतलब कि अद्धा कूटा मैंने इसे, और उसे स्वाद ना बड़ा प्यारा आ रहा। क्यों? क्योंकि पालक है ना, पालक ये पूरे कन कन में मिक्स हो गया हुआ है मीट के। <laughs> मतलब कि पालक का भी टेस्ट और मीट का भी टेस्ट आ रहा है यार। और भाई थोड़ा और बताते हैं आपको। हम्म, कोई भी मसाला हावी नहीं हुआ है, सब परफेक्ट है, सब बराबर है। लेकिन ध्यान रखना, जैसे मैंने बताया आपको कि मैंने कुकर में जब डाला इसे, मतलब मीट को जब मैं पका रहा था, मैंने केवल दो सीटियाँ दी थी हाई फ्लेम पे, और उसके बाद मैंने केवल 10 से 12 मिनट इसे लो फ्लेम पे पकाया। बट 12 मिनट के तुरंत बाद मैंने जितना प्रेशर इकट्ठा हुआ था वो मैंने सब निकाल दिया, क्योंकि हमको पूरा नहीं गलाना होता मीट को, केवल 90%। क्यों? क्योंकि हमको पालक को भी उसके बाद मिक्स करके उसमें पकाना होता है, ताकि इसमें भी अच्छा फ्लेवर आ सके उस मसाले का जो कुकर में हमने डाला था मीट के साथ में। समझे ना आप? ये रीज़न था कि मैंने ऐसा ऐसा क्यों किया। <laughs> तो भाई मसाले मसूले तो सब बता दिए मैंने आपको। अब किंग नाराज़ हो रहा है भाई, वेट नहीं होता उससे। <laughs> चलो भाई अब किंग की बारी आती है। तो लो दोस्तों भाई किंग की एंट्री हो चुकी है। आज किंग कुछ खिला खिला नहीं लग रहा है। जब लास्ट टाइम मिर्ची मिर्ची कोरमा खाई थी तब ये खिला खिला लग रहा था, आज नहीं है। चलो कोई ना। तो भाई अब देखते हैं, अरे राइफल है, राइफल देखते हैं राइफल में आज कारतूस निकलेगा या नो निकलेगा। आ भाई पहले मैं कारतूस ही देखूंगा यार। हाँ राइफल भी कुछ कमज़ोर कमज़ोर दिख रहा है मेरे को। हम्म। ओहो ओ भाई बड़ी कोशिश की, पता लगा अरे इस पे तो आगे ब्लॉकेज है। <laughs> फाटक लगा, फाटक, रेलवे का फाटक। <laughs> कहाँ निकलना सुने यार। <laughs> लो जी हमने फाटक क्रॉस कर दिया, देखो क्या हालत हो गई, देखो <laughs> कारतूस कितने बिखर गए। चलो कोई ना, इसको ऐसे खा लेते हैं, थोड़े थोड़े निकले, थोड़े थोड़े। तो आओ भाई, कारतूस ने तो बुरी हालत कर दी मेरी और मेरे किंग की। चलो कोई नहीं। तो आओ भाई थोड़ा पालक वोलक लगाते हैं साथ में। भाई देखो इसका स्वाद ना तंदूरी नान के साथ ही बड़ा अच्छा आएगा, हाँ बड़ा प्यारा आएगा।
हम्म, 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 हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। भाई बिना प्याज के भी चीज़ें अच्छी बन जाती हैं, ऐसी कोई दिक्कत वाली बात ना है। मतलब कि प्याज को थोड़ा रेस्ट दे दिया करो, बहुत काम करता है बेचारा, ठीक है नहीं भाई। मुझे याद पड़ रहा है जो हमने लास्ट टाइम वो चिकन और पालक बनाया था यार, वो वो एक्सपीरियंस बड़ा बैड रहा। जब मैंने बताया था आपको कि इसे हमें ब्लेंड या चॉप करना चाहिए था, और वाकई में ब्लेंड करके ना यार चीज़ बड़ी खालिश बनती है, बहुत मज़ेदार बनती है। भाई देखो, चाहता तो मैं पालक को ना कुकर में ऐड कर देता साथ में ही, बट जो कढ़ाई में इस अदरक और हींग में भुनने के बाद जब हम इसे मिक्स करते हैं ना पके हुए मीट के साथ, बड़ा स्वाद आता है यार। एक बार ट्राई करके ज़रूर बताना मेरे को कैसा लगा आपको। हम्म, भाई चटनी तो खाई नहीं हमने, थोड़ा चटनी चुटनी भी ले ले साइड पे। हम्म, ओहो बड़ी खट्टी खट्टी है, खट्टी खट्टी। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको मेरे हाथ का बनाया हुआ भाई पालक गोश्त पसंद आएगा। अब ये ज़रूर ट्राई करना, मुझे बताना भाई कैसा लगा आपको। दोस्तों अब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.